दोस्तों, आज हम फिट करेंगे हीरो HF Deluxe की timing chain kit. आज हम पूरी timing chain kit change करेंगे इसकी। इससे पहले B S four, B S three की timing chain kit हमने बहुत डाली है, उनमें कोई भी बदलाव नहीं किया है, लेकिन BS6 में काफ़ी बदलाव किया है। इसके बारे में मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, इसके लिए video में एंड तक बने रहें। जिसने अभी तक BS6 की timing chain kit नहीं डाली है वो इस video को ज़रूर देखें, जिससे उनको समझ में आ सके कि इसमें क्या बदलाव किए गए हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इसकी timing chain निकाल रखी है और जो पिस्टन ब्लॉक में रोलर लगता है वो भी मैंने निकाल रखा है। तो अब सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसका जो ऑयल पंप गिरारी होती थी जिससे ऑयल पंप चलता था, उसमें क्या बदलाव है। तो मैं इसको खोल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या चेंज किया गया है। तो आप देख सकते हैं ये खुल चुका है और ये आप देख सकते हैं ये आपके सामने है। पहले जो पुराने मॉडल का होता था आप साइड में देख सकते हैं उसमें दांते होते थे, लेकिन ये प्लेन है एक व्हील की तरह। और ये मेरे पास नया है, इसमें भी कोई भी दांता नहीं है और ये एक व्हील की तरह बना हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसको मैं बाद में चेंज करूँगा और पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें ये एल की बोल्ट लगा हुआ है, ये आप देख सकते हैं, ये इसका बोल्ट है, ये रोलर इसी पे रुका हुआ है। तो अब मैं खोल लेता हूँ जो इसका छोटे वाला रोलर है, जो आप ये देख सकते हैं, इसको खोल निकाल लेता हूँ। पहले ये रोलर ऐसे ही बाहर निकल जाता था, उसके लिए पत्ती नहीं खोलनी पड़ती थी, लेकिन अब इसके लिए पत्ती खोलनी पड़ती है। वैसे इस पत्ती को हम देसी भाषा में घोड़ा पत्ती बोलते हैं, तो इसके लिए पत्ती भी खोलनी पड़ती है। ये पत्ती में फिक्स कर रखा है ये रोलर, अगर ये रोलर ख़राब हो जाता है तो ये पूरी पत्ती चेंज करनी पड़ती है। तो पहले ये अलग-अलग मिल जाती थी, पत्ती अलग रोलर अलग, लेकिन अब ये एक ही में दोनों को फिक्स कर रखा है। तो अब जब भी रोलर ख़राब होगा पूरी पत्ती चेंज होगी। ठीक है दोस्तों, तो अब मैं दिखाता हूँ आपको timing chain. ये इसकी timing chain है, मैं इसमें DID की timing chain डाल रहा हूँ जो थोड़ी इससे मोटी होती है और आवाज़ नहीं करती है। तो timing chain में कोई भी चेंज नहीं किया है, दोनों timing chain बराबर है, दोनों में चौरासी लिंक है, तो इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया है। तो अब मैं timing chain डाल लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसका जो ऑयल पंप है वो कैसे काम करता है, क्योंकि इधर से ऑयल का फंक्शन ख़त्म कर दिया है। ये मुझे इसमें प्लस पॉइंट लगा है कि पूरी किट अब आप बिना क्लच खोले इधर से लगा सकते हैं। उसमें पहले क्लच कवर खोलना पड़ता था, फिर उसके बाद वेट खोलना पड़ता था, क्लच वेट, और फिर जाके ऑयल पंप निकालते थे, फिर वो गिरारी चेंज होती थी। तो अब ये सारा झमेला इसमें ख़त्म कर दिया है। अब मैग्नेट साइड से ही पूरी timing chain kit change हो जाती है। तो ये इसमें बहुत अच्छी बात है। तो timing chain मैंने डाल ली है। अब मैं लगाता हूँ पहले ये पत्ती, क्योंकि ये इसकी पत्ती सही थी, रोलर सही था, तो मैं इसको वापस जो पुराना है वो ही लगा रहा हूँ। इसमें कोई भी दिक्कत नहीं थी। और अब इसके बाद मैं लगाऊंगा ये वाला रोलर, गोल वाला। ये आप देख सकते हैं जो ये उठा हुआ हिस्सा है ये अंदर की साइड आएगा। अब ये जो रोलर है ये सिर्फ चैन को सपोर्ट देने का काम करता है, बाकी ऑयल पंप से इसका कोई भी लेना देना नहीं है। ऑयल पंप, अब जो ऑयल पंप है वो डायरेक्ट क्रैंक के साथ अटैच कर दिया है। क्रैंक का जो प्राइमर गियर होता है उसी के साथ ऑयल पंप काम करता है। अब इधर से उसका फंक्शन ख़त्म कर दिया है। तो ये बहुत अच्छी बात है। कई बार ये गिरारी ख़राब हो जाती थी जिसकी वजह से ऑयल पंप काम करना छोड़ देता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, ऑयल पंप सही काम करेगा। और आप जो ये वाला रोलर देख रहे हैं जो सिलेंडर किट में लगता है, इसमें कोई भी बदलाव नहीं है, ये जैसा पहले था ऐसा ही अब है। तो ये पहले जैसा ही है, इसमें कोई भी चेंज नहीं है। तो इसको मैं लगा देता हूँ। अब मेन बात है इसकी जो टाइमिंग है, टाइमिंग में भी थोड़ा बदलाव है, तो टाइमिंग ज़रूर देखें, क्योंकि पूरी गाड़ी की सेटिंग टाइमिंग के ऊपर ही होती है। अगर टाइमिंग सही से सेट नहीं होगा तो बाइक बिल्कुल भी सेट नहीं होगी। तो टाइमिंग मैं आपको दो तरीके से दिखाऊंगा video के एंड में। पहले मैं ये पूरी timing chain अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो ये रोलर लग चुका है, अब इसका बोल्ट लगा देते हैं। ये इसका बोल्ट लग गया है। और इसके बाद मैंने इसकी जो पुश रोड है वो निकाल रखी है। अब इसकी पुश रोड लगा देता हूँ। अब मैकेनिकों को तो पता ही होता है कि पुश रोड क्या काम करती है, लेकिन जिनको नहीं पता उनको मैं बता देता हूँ कि पुश रोड क्या काम करती है। अभी आप देख सकते हैं मैं इसमें जो पुश रोड लगाऊंगा, ये इसकी पुश रोड है, ये काम करती है चैन को टाइट रखने का। इधर से ये रोड अंदर जाएगी और जो ये पत्ती है इसमें, जिसमें ये रोलर लगा हुआ है छोटा वाला, इसको दबाएगी। इसमें एक स्प्रिंग लगेगा, स्प्रिंग का पूरा दबाव इस रोलर पे होता है। जो आप ये छोटा रोलर देख रहे हैं, इस रोलर पे पूरा स्प्रिंग का दबाव होता है। यही स्प्रिंग पुश रोड इसको चैन को टाइट रखती है। तो पुश रोड चैन को टाइट करने का काम करती है।
तो अब मैं फटाफट से इसका पूरा Timing chain kit की सेटिंग करके फिर इसका टाइमिंग मिलाऊंगा। तो सबसे पहले मैं इसके सभी बोल्ट टाइट कर देता हूँ। ये पुश रोड का जो नट है मैंने इसको टाइट कर दिया है। इसके बाद जो इसका ये सत्रह नंबर का बोल्ट है छोटी वाली रोलर पत्ती का, इसको भी टाइट कर देते हैं। ये भी टाइट हो चुका है। और इसमें पाँच नंबर की एल की लगती है, इसको भी टाइट कर देते हैं। ये सभी बोल्ट टाइट करने के बाद फिर इसका टाइमिंग सेट करेंगे। दोस्तों जो भी इस Timing chain kit को पहली बार डालेगा उसके लिए ये video देखना बहुत ही ज़रूरी है, जिससे उसको अच्छे से समझ में आ सके और इसके हिसाब से वो Timing chain लेकर आए। और इसमें पैकिंग भी, जो मैग्नेट कवर की पैकिंग है इसको भी चेंज कर दिया है। ओल्ड वाली पैकिंग इसमें नहीं लगती है, अब इसकी पैकिंग अलग आती है। तो आप इस video को देख लोगे तो उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि इसमें क्या-क्या सामान अलग लगता है। उस हिसाब से जब आप मार्केट जाओगे तो इसका सामान ला सकते हैं। तो ये मैग्नेट का नट मैंने टाइट कर दिया। मैं आपको दिखाता हूँ इसका टाइमिंग। ये आप टाइमिंग दे सक, देख सकते हैं। जो इसका ये टी है और सामने मैंने एक मार्कर का निशान लगा रखा है, इससे मैंने इसका टॉप मिला रखा है, क्योंकि इसके मैग्नेट कवर में कोई भी छेद नहीं है जिसमें से हम इस मैग्नेट को घुमा सके। आपको मैग्नेट घुमाना पड़ेगा इस टाइमिंग प्लेट से, यहीं से मैग्नेट घूमेगा या फिर आपको पहले टाइमिंग सेट करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं हेड का जो टाइमिंग है, हेड का जो टाइमिंग है वो सेम है पहले की तरह ही, और मैग्नेट का जो टाइमिंग है इसमें थोड़ा सा फ़र्क है क्योंकि इसका मैग्नेट कवर पूरा बंद है। अब ये मैग्नेट कवर मैंने लगा दिया, आप देख सकते हैं टी के साथ में जो निशान है, चैम्बर में एक कट बना हुआ है, इसके सामने ये मैंने मार्कर से निशान लगा रखा है। इस पोजीशन पे इसका मैग्नेट का टॉप मिल चुका है और गिरारी का टॉप वहीं पे है जहाँ पे पहले था। ये आप देख सकते हैं ये बिंदी है और हेड में जो कट है उसके सामने ये बिंदी है, यहाँ पे इसका हेड का टाइमिंग है। तो इस तरीके से इसका टाइमिंग पूरी तरह से सेट है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ video को लाइक कर लें और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कर दें। तो दोस्तों video को करते हैं यहीं पे एंड, मिलते हैं।